Canada की Denielle Mcgahey अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनेंगी, जब वह बांग्लादेश के खिलाफ टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के क्वालिफायर के लिए उतरेंगी। उनतीस वर्ष की मैकगाहे को अगले महीने होने वाले क्वालिफायर के लिए Canada की महिला टीम में चुना गया है। वह पुरुष से महिला ट्रांसजेंडर खिलाड़ियों के लिए आईसीसी की पात्रता के मानदंडों पर खरी उतरी है। क्वालिफाइंग टूर्नामेंट लॉस एंजलिस में 4 से 11 सितंबर तक खेला जाएगा। वैश्विक क्वालिफायर में जगह बनाने के लिए अमेरिकी क्वालिफायर में Canada का सामना अर्जेंटीना, ब्राजील और अमेरिका से होगा। मैकगाहे ने बीबीसी स्पोर्ट्स से कहा, मैं गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ। अपने समुदाय का प्रतिनिधित्व करना मेरे लिए सपना सच होने जैसा है। वह फरवरी 2020 में ऑस्ट्रेलिया से Canada आई और नवंबर 2020 में पुरुष से महिला बनी। उन्होंने मेडिकल बदलाव मई 2021 से शुरू किया। आईसीसी ने इस बारे में एक बयान में कहा, हम इसकी पुष्टि करते हैं कि डेनिएले ने आईसीसी की पात्रता संबंधी शर्तों को पूरा किया है और वह अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेट खेलने के योग्य हैं। मैकगाहे ने कहा, अपना टेस्टोस्टेरोन का स्तर पाना मेरे लिए पिछले दो साल से हर महीने खून की जांच कराई जाने जैसा है। क्रिकेट खेलते समय इतनी यात्रा करनी होती है कि यह थोड़ा मुश्किल था। मुझे फक्र है सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए कि मैं उनका प्रतिनिधित्व कर रही हूँ। मैकगाहे का चयन ऐसे समय में हुआ है जब कई खेलों ने सुरक्षा और निष्पक्षता संबंधी चिंताओं के कारण ट्रांसजेंडर एथलीटों पर प्रतिबंध कड़े कर दिए थे। एथलेटिक्स, साइकिलिंग और तैराकी सभी ने पिछले 12 महीनों में अपनी ट्रांसजेंडर नीतियों को बदल दिया है, जबकि रग्बी के दोनों कोड भी जैविक रूप से जन्मी महिलाओं के लिए खेल की रक्षा के लिए आगे बढ़ रहे हैं। एक बार फिर से बता दें, Canada की Denielle Mcgahey अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनेंगी जब वह बांग्लादेश के खिलाफ टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के क्वालिफायर के लिए उतरेंगी। उनतीस वर्ष की मैकगाहे को अगले महीने होने वाले क्वालिफायर के लिए Canada की महिला टीम में चुना गया है। वह पुरुष से महिला ट्रांसजेंडर खिलाड़ियों के लिए आईसीसी की पात्रता के मानदंडों पर खरी उतरी है। क्वालिफाइंग टूर्नामेंट लॉस एंजलिस में 4 से 11 सितंबर तक खेला जाएगा। वैश्विक क्वालिफायर में जगह बनाने के लिए अमेरिकी क्वालिफायर में Canada का सामना अर्जेंटीना, ब्राजील और अमेरिका से होगा। मैकगाहे ने बीबीसी स्पोर्ट्स से कहा, मैं गौरवान्वित महसूस कर रही हूं। अपने समुदाय का प्रतिनिधित्व करना मेरे लिए सपने सच होने जैसा है।